Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So guys, आज हम रीडिंग करने वाले हैं career में अगला पड़ाव क्या रहेगा, ठीक है। ये पिक कार्ड रीडिंग है गाइस। यहाँ पर मैंने दो कार्ड्स रखे हैं कि जिसमें इमेजेस हैं, ओके। पहला जो इमेज है ये रेनबो का इमेज है और दूसरा जो इमेज है ये रूबी का इमेज है गाइस, ओके। आपको जो भी इमेज अट्रैक्टिव लग रहा है, आई कैची लग रहा है, वो आपको चूज़ करना है एंड आपको रीडिंग चेकआउट करनी है related to career, okay. Career, profession, whatever, जो भी मैसेजेस मुझे मिलेंगे मैं आपको यहाँ पर देने की कोशिश करूँगी, ओके। सो यस, चूज़ करिए अपने कार्ड को। अगर आप चूज़ करने में दिक्कत हो रहा है आपको तो आप दोनों भी पाइल की रीडिंग देख सकते हो, ठीक है। सो बढ़ते हैं पहले ऑप्शन की तरफ, पहले कार्ड की तरफ जो कि रेनबो का कार्ड है। Okay, so hello my option one people. तो अगर आपने कार्ड वन चूज़ करा है जो कि रेनबो का कार्ड है गाइस, तो चलिए देखते हैं कि career में क्या अगला पड़ाव रहेगा, ठीक है। जहाँ तक ये कार्ड में मैसेज है कि good news, good news, intuition, favourable change and adventure. तो यहाँ पर यूनिवर्स यही मैसेज दे रहे हैं इस कार्ड के तहत या इस कार्ड के चलते ऑप्शन वन या कार्ड नंबर वन कि आपको अपने इंट्यूशन का यूज़ करना है career के मामले में, ओके। हो सकता है कि career के रिलेटेड, job के रिलेटेड, business के रिलेटेड, profession के रिलेटेड आपके लाइफ में अभी फेवरेबल चेंजेस नहीं है, ओके। बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव आप देख रहे हो, ठीक है। हो सकता है यहाँ पर आपको जाना कहीं पर और है और आप जा कहीं और रहे हो, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव आप देख रहे हो, अप्स एंड डाउन्स देख रहे हो एंड दैट्स वाई हो सकता है कि आप गुड न्यूज़ का वेट कर रहे हो। यहाँ पर हो सकता है कि आपने career में, आपके profession में बहुत ज़्यादा न्यू आइडियाज़ दिए हैं, बहुत न्यू आउटकम देने की कोशिश कर रहे हो, job ट्राई करने की कोशिश कर रहे हो, इंटरव्यूज़ दिए हैं, बट वहाँ पर आपको सक्सेस नहीं मिल रहा है, ओके। बट कहीं ना कहीं आपकी इंट्यूशन बोल रही है कि यस, आपकी ज़िंदगी में फेवरेबल चेंजेस आएंगे, गुड न्यूज़ आपको ज़रूर मिलेगी जिस तरीके से आपने रेनबो का कार्ड चूज़ करा है ऑप्शन नंबर वन, ठीक है। सो चलिए देखते हैं कि career में अगला पड़ाव क्या रहेगा for card number one, okay. So let's see guys, ये जनरल रीडिंग है, ये आपकी personal reading नहीं है, तो जो भी मैसेजेस आपको मिलते हैं पॉजिटिवली लेना है एंड उसको क्लेम भी करना है, ठीक है। सो पाइल नंबर वन के लिए देखते हैं कि क्या फेवरेबल चेंजेस है in career for card number one, that is rainbow का कार्ड। रेनबो career में क्या पड़ाव है। सो फर्स्ट कार्ड आपके लिए है lovers, then you have three of swords, Four of coins. Hmm, first thing, pile number one, मैंने जैसे कि कहा था कि भले ही आपकी ज़िंदगी में अभी ऑप्शंस नहीं हैं, ओके, मैंने कार्ड्स निकालने से पहले ही कुछ चीज़ें बताई जो कि मेरा एक स्टाइल है बताने का, ओके, कि आप career के रिलेटेड अभी बहुत मशक्क़त कर रहे हो, ओके, एक तरीके से आप ना पूरी तरीके से टूट चुके हो कि मेरे career में बूस्ट होगा या नहीं, मेरे business में बूस्ट होगा या नहीं, मुझे ऑप्शंस मिलेंगे या नहीं, मुझे अपॉर्चुनिटीज़ मिलेगा या नहीं, इस तरीके से आप परेशान हो career profession के रिलेटेड। यहाँ पर कुछ व्यूवर्स हो सकते हैं कि एग्जाम्स के मामले में भी आप लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो। अगर आप किसी business के मामले में भी देख रहे हो तो यस, आपकी करंट सिचुएशन आप बहुत परेशान हो, ओके, कहीं ना कहीं आपकी इंट्यूशन बोल रही है ये सारी चीज़ें अच्छी हो जाएंगी, बट कहीं ना कहीं आप इग्नोर कर रहे हो ऑप्शन नंबर वन या कार्ड नंबर वन, ठीक है। फर्स्ट थिंग, career में क्या पड़ाव आएगा? career में अभी जाके आपकी ज़िंदगी में ऑप्शंस बहुत ज़्यादा मिलेंगे, चाहे आप career के रिलेटेड देख रहे हो, profession के रिलेटेड देख रहे हो, business के रिलेटेड देख रहे हो, या फिर आपके एग्ज़ाम्स के रिलेटेड देख रहे हो, एजुकेशन या एग्ज़ाम्स के रिलेटेड देख रहे हो, ठीक है। बट आपकी ज़िंदगी में ऑप्शंस आपको मिलेंगे, भले ही अभी आपकी ज़िंदगी में अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है या फिर नहीं मिल रही है, तो आपको दुखी नहीं होना है, ओके, क्योंकि यूनिवर्स ने आपके लिए बेहतर चूज़ करके रखा है, ओके। सो नो डाउट थोड़ा सा माइंडसेट आपका लो हो रहा है, थोड़ी सी एनर्जी आपकी ड्रेन आउट हो रही है, तो एनर्जी ड्रेन आउट नहीं करके लेना है, ऑप्शन वन, ठीक है। आपकी ज़िंदगी में ऐसा ही job career आपको मिलेगा जो आपको बूस्ट दिलवाएगा, जो आपको सक्सेस की तरफ लेकर जाएगा, फिनेंशियल अबंडेंस भी दिलवाएगा, ठीक है। यहाँ पर मैंने जैसे कहा कि अगर आप बहुत ज़्यादा दुखी हो रहे हो, परेशान हो रहे हो, तो रिलीज़ करना है उस चीज़ को, ठीक है। यहाँ पर हो सकता है कि अभी आ, आपको job नहीं है, परेशान, मैंने जैसे कहा कि job नहीं है तो आपको परेशान नहीं होना है, कहीं ना कहीं अपॉर्चुनिटीज़ आपको मिलेंगी एंड अच्छी हाई सैलरी के अपॉर्चुनिटीज़ आपको मिलने वाली है, option number one, card number one, ठीक है। तो टेंशन नहीं लेना है, माइंडसेट आपको लो करके नहीं लेना है, ठीक है। और देखते हैं क्या अगला पड़ाव है। बट जो भी अपॉर्चुनिटी अभी आपको मिलने वाली है वो कहीं ना कहीं आपको बूस्ट दिलवाएगी, ओके। हो सकता है कि आपने कहीं ऑलरेडी interview दे कर रखा है बट आपको वहाँ से जवाब नहीं मिल रहा है, ओके। सो जवाब नहीं मिल रहा है फिर भी वहाँ वहीं से ही आपको ऑफर मिलेगा या फिर अपॉर्चुनिटी मिलेगी। तो job आपकी ही होनी है, आपका profession बूस्ट कर ही जाएगा, ठीक है। सो लेट्स सी और क्या मैसेज है यहाँ पर। ये फर्स्ट मैं पिक कर पा रही हूँ गाइस आपके लिए। लेट्स सी, हम्म, Two of swords, ace of coin and यहाँ पर सिक्स ऑफ सोर्ड्स। या सो यहाँ पर ना मुझे ये भी नज़र आ रहा है ऑप्शन नंबर वन कि जिस तरीके से आपकी ज़िंदगी में अपॉर्चुनिटीज़ आएंगी, ओके, यहाँ पर बहुत सारे व्यूवर्स ऐसे हो सकते हैं कि आप लोग दो राह सिचुएशन पर हो, क्रॉस रोड सिचुएशंस पर हो कि इधर जाओ या उधर जाओ, ये ऑफर नहीं मिल रहा है तो मैं business करूँ, ओके। तो आप दोनों भी कर सकते हो गाइस, कहीं ना कहीं आपकी ज़िंदगी में दोनों भी चीज़ों में आपको बरकत मिलेगी, अबंडेंस मिलेगी एंड फिनेंशियल स्टेबिलिटी भी ज़रूर मिलेगी, ओके। अगर आप business में भी जाना चाहते हो तो business में भी जा सकते हो, क्योंकि हो सकता है कि आपका ना दो राह सिचुएशन है जैसे मैंने कहा था, ओके। यहाँ पर हो सकता है कि एक साथ आपके लिए दो ऑफर्स भी मिले। ऑप्शन वन, कार्ड नंबर वन, आपके लिए दो ऑप्शन यहाँ पर मुझे नज़र आ रहे हैं, ठीक है। सो आपको आपका कंफ्यूजन लेवल हो सकता है आगे जाके, बट आप जो भी डिसीजन लोगे अपनी इंट्यूशन की सुनकर लेना है, जल्दबाजी नहीं करना है, ये आपके लिए एडवाइस है, ठीक है। एडवाइस यही है कि निगेटिव आपको नहीं सोचना है, ठीक है। इंट्यूशन की सुननी है, मैंने पहले ही कहा था गाइज, इंट्यूशन की आपकी सुननी है क्योंकि यहाँ पे टू ऑफ सोर्ड्स का भी कार्ड है, ठीक है। यहाँ पर बहुत सारे व्यूवर्स ऐसे भी हो सकते हैं कि आपकी तरफ अपॉर्चुनिटीज आ रहे हैं बट आप लोग इग्नोर कर रहे हो, ठीक है। सो इग्नोर नहीं करना है। नो डाउट अभी आपको ऐसा लग रहा है कि कम सैलरी है या फिर कम यहाँ पर मुझे दे रहे हैं, कम टैलेंट दिखाने का मौका नहीं मिलेगा मुझको, मुझे खुद साबित करने का मौका नहीं मिलेगा, ऐसा आपको लग रहा है, बट कहीं ना कहीं यही आपको बूस्ट दिलवाएगा, यही आपके ज़िंदगी में नई अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट करवाएगी, न्यू बिगनिंग्स लेकर आएगी। ऑप्शन वन, ठीक है। यहाँ पे एज ऑफ कॉइन्स का भी कार्ड है, दैट मीन्स येस, आपको, आप चीज़ों को नज़रअंदाज कर रहे हो, नज़रअंदाज नहीं करना है, खुले आंखों से देखिए पहले ये अपॉर्चुनिटी कैसी है, तभी जाके आप डिसीजन लीजिए, तभी जाके आपको इस job की job को ग्रैब करना है, तभी जाके इसकी तरफ आपको बढ़ना है। यहाँ पर कुछ व्यूवर्स ऐसे भी हो सकते हैं कि आपको अगले पड़ाव में, career के अगले पड़ाव में आउट ऑफ इंडिया जाने का भी मौका मिलेगा। Option number one, okay, for sure आपको आउट ऑफ इंडिया जाने का मौका मिलेगा या फिर दूसरे सिटी या दूसरे स्टेट में जाने का मौका मिलेगा, जो कि आपके लिए प्रमोशन भी रहेगा, जो कि आपके career में बूस्ट दिलवाएगा, जो कि मैंने पहले ही कहा था। ऑप्शन वन, बट यहाँ पर गिव अप नहीं करना है, क्योंकि मुझे इस, इस पाइल में ना बहुत सारे व्यूवर्स दुखी है, परेशान है, मूव आउट करने की कोशिश कर रहे हैं, गिव अप करने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ पर कुछ व्यूवर्स ऐसे हो सकते हैं कि करंट job भी छोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, ओके, क्योंकि यहाँ पे क्रॉस रोड सिचुएशन है आप लोगों का, कंफ्यूजन लेवल है आप लोगों का, दैट्स वाई आप लोग ये सोच रहे हो, तो सोचना नहीं है ऐसे, ठीक है। आपकी ज़िंदगी में अभी अगले पड़ाव में बहुत ज़्यादा ऑप्शंस हैं, ओके, बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ है गाइज, आपको आंखें खुली रखकर देखना है एंड ये ऑप्शंस आपको बहुत तरक्की भी दिलवाएगा, ओके, यहाँ पर एक कार्ड मैं और लेना चाहूँगी आपके लिए, सेवन ऑफ सोर्ड्स। यस, थोड़े से आपको ना दूसरे लोगों से बच के रहना है गाइस। ओके, यहाँ पर बहुत ज़्यादा ऐसे भी लोग हो सकते हैं कि आपके career के बीच में आ रहे हैं, आपके ग्रोथ के बीच में आ रहे हैं, तो थोड़ा सा आपको लोगों से बच के रहना है। नो डाउट career के अगले पड़ाव में आपकी ज़िंदगी में अबंडेंस है, खुशियाँ है, सैलरी हाइक है, इंक्रीमेंट है, प्रमोशन आपकी रिलेटेड है, बट आपके इर्द गिर्द के लोग हैं ना अच्छे नहीं हैं। ओके, सो आपके जो टैलेंट है, आपके जो इंटेलिजेंस है, आप तक सीमित रखना है। यहाँ पर ऑप्शन नंबर वन में ना व्यूवर्स के ज़िंदगी में ना कुछ ऐसे भी लोग हैं जो आपको आगे ओके आगे बढ़ने बढ़ने नहीं दे रहे हैं या फिर आपको पीछे खींच रहे हैं, तो उनसे थोड़ी सी दूरियाँ बरतनी है आपको, पाइल वन। ठीक है, तभी जाके आप सक्सेस की सीढ़ी चढ़ोगे। यहाँ पर आपके लिए है गाइज, ओके, आपके career के अगले पड़ाव में है और, और ये लोग यही चाहते हैं, इनका इंटेंशन यही है कि आप job चेंज कर लो या फिर आप अपना राह चेंज कर लो। ठीक है, एंड दैट्स वाई हो सकता है कि आप लोग गिव अप कर रहे हो, तो गिव अप नहीं करना है, ऐसे लोगों से आपको लड़ना है, फाइट करना है, फाइट बैक करना है। ठीक है, तो आपके जो टैलेंट है आप तक सीमित रखना है, किसी ऐसे पर्सन को नहीं देना है कि जहाँ पर वो उसका गलत फ़ायदा उठाए, आपका गलत फ़ायदा उठाए। पाइल वन, ठीक है। सो career के मामले में लिटरली आप लोग बूस्ट देखोगे, जैसे कि आपने ये रेनबो का कार्ड चूज करा है, पाइल नंबर वन। ठीक है, बट मैंने जैसे कहा कि इंट्यूशन का यूज़ करिए गाइस, ओके, किसी इमोशंस में ना भइए, क्योंकि ऐसे चीटर लोग हैं आपके career profession में। ओके, तो बच के रहिए, बस मैं यहाँ पर इतना ही कहना चाहूँगी पाइल वन के लिए। ठीक है, so that's it pile one, ये थी आपके लिए रीडिंग। आई होप गाइस ये आपसे रेजोनेट जरूर करेगा and let me know in the comment section. So thank you for listening, bye bye, take care, God bless you and love you all. So hello my option two, that is card number two people. तो अगर आपने ये रूबी का कार्ड चूज करा है गाइस, तो चलिए देखते हैं कि career में अगला पड़ाव क्या है। यहाँ पर आ, मुझे ऐसा नज़र आ रहा है कार्ड नंबर टू में कि आप लोग career के साथ साथ अपने relationship, relationship, marriage, love and romance को भी मैनिफेस्ट कर रहे हो या फिर आप इंतज़ार कर रहे हो। ओके, सो दोनों टर्म्स पे आप लोग इंतज़ार कर रहे हो, ऑप्शन नंबर टू। ठीक है, यहाँ पर मुझे नज़र आ रहा है गाइस, क्योंकि यहाँ पर मटेरियल गेन है, पावर है, love एंड रोमांस भी है। ठीक है, सो जो भी आप विश मांग रहे हो, वे जो भी आप अपने गोल सेट करके रखा है, उस गोल में आपको सक्सेस ज़रूर मिलेगी। ओके, मटेरियल गेन तो आपको मिलेगी ही मिलेगी, साथ ही साथ ना मुझे यहाँ पर कोई लीडरशिप का भी, लीडरशिप की भी एनर्जी मिल रही है guys. Okay, promotion, leadership, and उसके साथ साथ हो सकता है कि आप, आपकी ज़िंदगी में कोई love रोमांस भी आएगा, ठीक है। तो दोनों तरफ से मुझे ऐसा नज़र आ रहा है कि दोनों तरफ से आपकी ज़िंदगी में खुशियाँ आने वाली हैं, ठीक है। career के साथ साथ love रिलेशनशिप भी आने वाला है, ऑप्शन नंबर टू। ओके, जिस तरीके से आपने ये कार्ड चूज करा है तो दैट मीन्स दोनों भी खुशियाँ आपको मिलने वाली है, या फिर आप दोनों चीज़ों के लिए वेट कर रहे हो, पाइल नंबर टू। ओके, सो चलिए देखते हैं पाइल टू के लिए career में अगला पड़ाव क्या है। पाइल टू के लिए career में अगला पड़ाव क्या है, चाहे वो आपका profession है, चाहे वो आपका business है, चाहे आपका career है, चाहे आपकी स्टडीज़ हैं, जो भी रहेगा ओवरऑल हम देखेंगे ऑप्शन नंबर, अ, टू के लिए। ओके, सो फर्स्ट कार्ड आपके लिए है guys, it's three of coins है, then you have moon and four of swords. Okay, four of swords. Hmm, आप लोग बहुत पेशेंस हो पाइल नंबर टू, पेशेंटली वेट कर रहे हो आप सारी चीज़ों का। हैंगमैन, यस, हैंगमैन अगेन वही बता रहा है मुझे कि अभी आपके career में ना बहुत, अ, मुझे ऐसा दिख रहा है कि चीज़ें बेहतर होने में कहीं ना कहीं आपकी ज़िंदगी में थोड़ा सा टाइम लगेगा, पाइल नंबर टू। ओके, क्योंकि आपकी ज़िंदगी में ना अभी थोड़े से, अ, बैड फेजेस से आप गुजर रहे हो मॉनिटरी टर्म्स पे। ओके, मॉनिटरी टर्म्स पे आप बैड फेज से गुजर रहे हो, ऑप्शन नंबर टू, ठीक है। एंड दैट्स वाई हो सकता है यहाँ पर जिन्होंने भी कार्ड टू चूज़ करा है, आप ये सोच रहे हो कि job भी मिल जाए, शादी भी हो जाए, क्योंकि यहाँ पे ना career का वेट कर कर के, अ, आप एग्ज़ाम्स देते देते थक चुके हो। ओके, सो अगर job नहीं मिल रही है तो शादी भी हो जाए, ऐसे कुछ आपका यहाँ पर, अ, मुझे नज़र आ रहा है। हो सकता है कि, अ, career में थोड़ा सा आप वेटिंग पीरियड देख रहे हो, अभी आप मेहनत तो कर रहे हो बट आप, आपको उसका रिजल्ट नहीं मिल रहा है, आप खुद को साबित करने की कोशिश कर रहे हो बट आप नाकाम हो रहे हो, ऑप्शन नंबर टू, ठीक है। सो यस, अगला पड़ाव क्या है career में, यहाँ पर अगर मैं बोलूँ ऑप्शन नंबर टू, तो आप जितना कोशिश कर रहे हो ना, जितना आप टैलेंट्स दिखा रहे हो, थोड़ा सा आपको इर्द गिर्द के लोगों पर नज़र रखनी है, ठीक है। थोड़े से अपने आसपास के लोगों से बच के रहने के लिए कहा जा रहा है। क्यों? बिकॉज यहाँ पे थ्री ऑफ कॉइन्स तो पॉजिटिव कार्ड है, बट आप देखो तो यहाँ पर ना इर्द गिर्द के लोग अच्छे नहीं हैं, एंड दैट्स वाई यहाँ पर मून भी निकला है, फोर ऑफ सोर्ड्स भी निकला है एंड हैंगमैन भी निकला है। ओके, <clears throat> सी अगले पड़ाव में आपकी ज़िंदगी में खुशियाँ तो है बट आपके लिए एडवाइस ज़्यादा है। ऑप्शन टू ओके एडवाइस है कि आपके ज़िंदगी में आप जो भी टैलेंट दिखाओगे या जिस भी कर, जिस भी स्ट्रीम में आप अपनी सीढ़ी चढ़ रहे हो ना वहाँ पर आपको संभल कर जाना है। संभल कर पैर रखना है। ओके क्योंकि आपके आसपास के लोग आपको ड्रेन आउट करने की कोशिश करेंगे। आपका इमोशनली फ़ायदा उठा सकते हैं। ओके आपके ज़िंदगी में जो भी आना चाहिए वो आने के लिए वो बाधा बन सकते हैं। यहाँ पर ना आपको वर्कलोड भी रहेगा अभी। ओके या फिर आपको वर्कलोड दे सकते हैं। Option number two okay work में इस तरह से आपको फंसाएँगे ऑप्शन टू एंड आपको ना कहीं ना कहीं आपके career में profession में job में मुझे ऐसा नज़र आ रहा है कि चीज़ें लटकी हुई रखेंगे या फिर लटकी हुई रहेंगी अगले पड़ाव में। ओके तो आपको सावधानी यही रखनी है कि आप जो भी ट्रेनिंग दे रहे हो या फिर जो भी आप टैलेंट दिखा रहे हो ना, आपके आसपास के लोगों से बच के रहना है, जो कि मैंने पहले ही बताया गाइस। आपके इर्द गिर्द लोग अच्छे नहीं हैं। ऑप्शन टू ठीक है? सो ये पहली चीज़ है। ये चीज़ आपको पहले करनी है। ठीक है? खुले मन से आप नो डाउट खुले मन से सारी चीज़ें बताते रहेंगे, सब पे ट्रस्ट करके आप बताते रहेंगे, बट कहीं ना कहीं आपके इर्द गिर्द के लोग रहेंगे, आपके कॉम्पिटिटर्स रह सकते हैं, आपके फर्म में, आपके business में, आपके profession में, आपके job में। इवन यहाँ पे मुझे ऐसा नज़र आ रहा है कि अगर आप एजुकेशन भी ले रहे हैं तो आपके एजुकेशन में भी बहुत ज़्यादा बाधा आ सकती है अगले पड़ाव में। ठीक है? business में, profession में, career में आपको संभल कर पैर रखना है। ऑप्शन नंबर टू ठीक है? यहाँ पर अगर आपको job का ऑफ़र मिला है या फिर आया है तो आपको देखना है कि वो सही है या नहीं है। ठीक है? यहाँ पर थोड़े से डीले हो सकती है या फिर आप ऑफ़र आने का वेट कर कर रहे होंगे तो वेटिंग करिए, ओके? जल्दबाजी ना करिए, ये मैसेज मुझे मिल रहा है आपके लिए। ऑप्शन टू जल्दबाजी नहीं करिए क्योंकि नेक्स्ट पड़ाव में हो सकता है कि थोड़े से ऑब्स्टिकल्स रहेंगे, बाधा रहेंगे आपके career profession में, एग्जाम्स, एजुकेशन, जो भी आपके business में, ओके? पार्टनरशिप भी आप करने का सोच रहे हो तो थोड़ा सा संभल के करिए, ओके? थोड़ा सा आ, मैं कह सकती हूँ कि ब्रेक लीजिए। अगर आप पार्टनरशिप करना चाहते हो तो थोड़ा सा आप टाइम लीजिए चीज़ों के लिए, ठीक है? तो ये नज़र आ रहा है। यहाँ पर अगर प्रमोशन के भी मुझे यहाँ पर ऐसा नज़र आ रहा है कि आपके आसपास के लोग बाधा बन रहे हैं, आपके प्रमोशन, आपके हाइक के लिए, ओके, आपकी सैलरी के लिए भी मुझे ऐसा नज़र आ रहा है कि चीज़ें आपके लिए बेहतर नहीं है। ऑप्शन टू, अगले पड़ाव में आपको सिर्फ एडवाइस यही है कि संभल के रहना है, ठीक है। यहाँ पर और देखते हैं मैसेज, नाइट ऑफ कप्स है। हम्म, हम्म, okay, eight of cups, okay, hmm, option two, यहाँ पर मैंने जैसे कहा पहले पड़ाव में चीज़ें थोड़ी सी लटकी हुई रहेंगी, बट लेटर ऑन अगर मैं बोलूँ तो चीज़ें आपके लिए बेहतर होती जाएँगी, बेहतर होती जाएँगी। ओके, एडवाइस में यही है, मैंने जैसे पहले कहा था कि आपको आसपास के लोगों से बच के रहना है, ठीक है। यहाँ पर अपॉर्चुनिटीज़ आपको मिलेंगी, स्टार्टिंग में आपको लगेगा कि मेरी ज़िंदगी में बूस्ट नहीं हो रहा है, ओके, हार्ड work आपको करना है गाइस, ओके, हार्ड work तो करना है बट किसी पर भी आंख मूंद के भरोसा नहीं करना है, ठीक है, ये चीज़ है। एंड जैसे आप हार्ड work करने लगोगे डेफिनेटली आपकी ज़िंदगी में बेशुमार अपॉर्चुनिटीज़ आपको मिलती जाएंगी, ठीक है। यहाँ पे प्रमोशन के भी मुझे चांसेस दिख रहे हैं, भले ही थोड़े से ऑब्स्टिकल्स रहेंगे, प्रॉब्लम्स रहेंगी प्रमोशन के रिलेटेड, सैलरी के रिलेटेड, बट आगे जाके मुझे नज़र आ रहा है कि आपकी ज़िंदगी में प्रमोशंस भी मिलते जाएंगी। ओके, यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो ये जो, अ, स्टकनेस है, ये जो स्टक मोमेंट रहेगा, ये तीन महीनों तक रहेगा guys. Okay, most probably three months तक रह सकता है। थ्री मंथ्स के बाद आप ना चीज़ें बेहतर होते हुए देखोगे career, profession, business में। ओके, आपके एजुकेशन में हो सकता है। एजुकेशन में भी यहाँ पर मुझे कुछ व्यूवर्स ऐसे लग रहे हैं कि जो, अ, एजुकेशन रिलेटेड देख रहे हैं, एग्जाम्स के रिलेटेड देख रहे हैं, तो थ्री मंथ्स का थोड़ा सा आप गैप लीजिए। ओके, थ्री मंथ्स में आप जल्दबाजी ना करिए, ठीक है। थ्री मंथ्स हो सकता है कि career वाइज रिले-, career के रिलेटेड थोड़े से आपकी ज़िंदगी में अप्स एंड डाउन्स आए, ठीक है। उसके बाद आप देखोगे कि आपकी ज़िंदगी में अपॉर्चुनिटीज़ आपको मिल रही हैं career, profession, job के रिलेटेड, ठीक है। यहाँ पर पेज ऑफ सोर्ड्स भी हैं, दैट मीन्स यस, आपको चीज़ों को बहुत ही वाइजली चूज़ करना है, वाइजली पिक करना है, इंटेलिजेंस का इस्तेमाल करना है। ऑप्शन नंबर टू, ठीक है। चीज़ें आएंगी आपके पास, ऑफर्स आपको मिलेंगी। अभी मैंने जैसे कहा कि थ्री मंथ्स का टाइमिंग मैंने दिया है, थ्री मंथ्स के बाद आपकी तरफ ऑफर्स आना शुरू हो जाएंगे, बट आपको वाइजली डिसीजन लेना है, ठीक है। टैकल करना है हर एक, हर एक सिचुएशन को, ठीक है। प्रिपेयर करिए खुद को, ठीक है, interview के लिए प्रिपेयर करिए। अगर आप प्रेजेंटेशन देना चाहते हो प्रेजेंटेशन के लिए प्रिपेयर करिए, business के लिए प्रिपेयर करिए। business के लिए भी मैंने कहा कि थ्री मंथ्स का टाइम लीजिए, गैप लीजिए किसी के साथ अगर आप पार्टनरशिप कर रहे हो तो, उसके बाद आप कर सकते हो। ठीक है, कहीं ना कहीं पाइल नंबर टू जो है यहाँ पर आपके ज़िंदगी में ना थ्री मंथ्स के बाद एक, एक बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन आप देखोगे। ऑप्शन नंबर टू, बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन, क्योंकि आपके लिए डेथ कार्ड है। ओके, दैट्स वाई यहाँ पर शुरुआत के फेज़ में थोड़े से तकलीफ है आपकी ज़िंदगी में, थोड़े से रुकावट हो सकती है, प्रॉब्लम हो सकती है, work प्रेशर ज़्यादा रहेगा, बट उसके बाद आपकी लाइफ चेंज हो जाएगी। ऑप्शन टू आपकी लाइफ पूरी तरीके से चेंज कर देगा आपका career. भले ही आपकी ज़िंदगी में अभी job नहीं होगा, सैलरी नहीं आ रही होगी, अच्छे खासे पैसे नहीं मिल रहे होंगे, बट यहाँ पर कुछ दिनों के बाद मैंने जो टाइमलाइन दिया है उसके बाद आपकी ज़िंदगी में एक अलग ही फेज़ आएगा जो आपने एक्सपेक्ट नहीं करा होगा। ऑप्शन टू, ठीक है, बस यहाँ पर मैंने कहा कि थोड़े से आपको इनिशियल स्टेज पे थोड़े से तकलीफ़ों का सामना करना पड़ेगा। ठीक है, आपके कोलीग्स की तरफ से, आपके बॉस की तरफ से थोड़ा सा आपको तकलीफ रहेगी आपके career profession में, job में, आपके एजुकेशन में। फिर उसके बाद आप देखोगे कि आपकी ज़िंदगी में बहुत सारी चीज़ें ट्रांसफॉर्म हो रही है। ओके, एंड मैंने जैसे कहा था कि job के साथ साथ हो सकता है रिश्ता, shadi, ये भी आप मैनिफेस्ट कर रहे हो तो वो भी होने के चांसेस है, बिकॉज आप बड़ा बदलाव यहाँ पर देखने वाले हो। ऑप्शन टू, ठीक है, आपकी लाइफ में एक बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन फेज आप देखोगे ऑप्शन टू, आपके career profession के रिलेटेड। ठीक है, सो अगला पड़ाव आपके ज़िंदगी का थोड़े से कड़वा भी रहेगा एंड उसके बाद का जो है वो बहुत ही अच्छा रहेगा, बहुत ही बेहतर रहेगा एंड स्वीटनेस, हैप्पीनेस रहेगी। ठीक है, सो आप जो एक्सपेक्ट कर रहे हो उससे कई ज़्यादा मिलेगा, क्योंकि डेथ मतलब एक ट्रांसफॉर्मेशन, पूरी तरीके से ट्रांसफॉर्म कर देगा आपकी ज़िंदगी को। ओके, आपके career में, आपके business में, आपका business अगर नहीं चल रहा है, आप थोड़े से कंफ्यूज हो रहे हो कि मुझे job करना चाहिए, business करना चाहिए, तो यहाँ पर आप जो भी डिसीजन लोगे उसमें आपको बूस्ट मिलेगा, क्योंकि आप लोग हो सकते हैं कि अभी भी आप कंफ्यूजन माइंडसेट में हो कि मुझे कहाँ जाना है, क्योंकि मेरे ज़िंदगी में कोई बूस्ट ही नहीं हो रहा है। क्यों नहीं हो रहा है कि थोड़े से ऑब्स्टिकल्स रहेंगे, शुरुआत के पड़ाव में थोड़े से रहेंगे, उसके बाद आपकी ज़िंदगी ट्रांसफॉर्म हो जाएगी। ओके, नए वे से शुरू होगी आपकी ज़िंदगी। ऑप्शन नंबर टू, यहाँ पर कुछ व्यूवर्स ऐसे भी हो सकते हैं कि आपका अब्रॉड जाना कैंसिल हुआ है, आपको प्रमोशन तो मिला हो, मिला हुआ होगा, बट अचानक से आपने देखा कि मैं जो डिजर्व कर रही थी वो दूसरों को मिल गया, ठीक है। तो कहीं ना कहीं आप थोड़े, आपको थोड़े से प्रॉब्लम्स आएंगे, दिक्कतें आएंगे अगले पड़ाव में, पर उसके बाद आपकी ज़िंदगी पूरी तरीके से बदल देगा। आपकी ज़िंदगी पूरी तरीके से बदलने वाली है पाइल नंबर टू नेक्स्ट पड़ाव में, ठीक है guys. So yes that's it guys, ये थी आपके लिए रीडिंग। आई होप गाइज ये आपसे रेजोनेट ज़रूर करेगा and let me know in the comment section. So thank you for listening, bye bye, take care, God bless you and love you all.